एक अवार विलॉग के साथ आपके साथ हाजिर हूँ और अलग मुक्तलिकित से आपके साथ चाह रेसिपी शेयर की थी हमने मुक्तलिक टो आज वैसी हम एक और रेसिपी आपके साथ लाएं और बहुत ही अच्छी हैं हम भिन्डी सब्जी बनाने लगें और वो है हमारा लेंच बिल्कुल थोड़ी सी होगी क्योंकि मैं और मेरी बेहन नहाई खाएंगे बहुत ही मज़ेदार भिंडी सब्जी बनने लगी और बहुत ही असान तरीके साब को पताएंगे कैसे बनती ही भिंडी सब्जी और बहुत ही कम वक्त में बनाएंगे और लकडियों बनाएंगे और चलिए अब लकड़ी तरफ चलते हैं लोड़ी चिलाते हैं और जल जाने बड़ी अच्छी बात है और धूप गर्मी बहुत हो रही है तो पहले हम इसमें शामिल कर रहे हैं लकडियों में थोड़ा सा मिट्टी का तेज़ दा कैसानी साब पकड देंगे नियारहा और है है कड़ाइय करें के डाया में या अज हम बनाएंगे अपना भिंडी की सॉप्री डंडहालने अब आप इनदर को हम न misma शामिल करेंगे सरस और तेles ऐसरसो तेल में बनाएंगे थोड़ा सा तेल शामिल करेंगे ताकि अच्छी खुल-खुरी सी हमारी बिंडी बने तक तेल को गरम होने तक अच्छी तीन है पकाएंगे तो कि स्मस्य शामिल घौ आसे सार्सो तेल है कि और यहां हमारा तेल बस घरम होने वाल вже तेल हमारा गराम हो चुक है तो अब हम इसमें शामिल करेंगे बारी कटी हुई प्यास यह देख सकते हैं जैसे अब प्यास को भूनने है अच्छी तरह यार गर्मी भी इतनी हो रही उपर से उपर से आगे गरम गरम लकड़ी तरह देख सकते हैं अब कापी अच्छी आग लगी है अगर्मी इतनी हो रही है और उपर से आग अब बहुत गर्मी हो रही पसीना प्रीना हो देख सकते हैं धूप कितनी हो रही है अब अब हम इसमें भिंडी शामिल करेंगे प्याज हलकी ब्रॉन हो चुकी है हमारी वुद्ब सुद्ब को सिंपल रहिटी ए मारी दर्स मिंड में तियार हो जाती है और बहुत मज़ेखी बनेगी आसान और नहायत इसान रसी भी हमाइर रहां हम शेयर कर रहे हैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार हमारी भंडी रेडी होगी हो रही है मिसाल है इसमें हमने शामिल कर दी है अब बस हलकी आज पर पगाने है ज्यादा तेज नहीं करने है कर दो अब आज और आज गर्मी बहुत होगी है अब बना रहे हैं हम अभी खाएंगे नीचे जाएंगे फिर आपको इससे आज आग हलकी और तेज हो रही है अब लग रहा थोड़ी बड़ गई उड़ रही है हावा चल लिया थोड़ी बादया लागा है ना है और हमारी भिंडी अब बस रेड़ी होने वली इसमें अब हम मिसाले शामिल करेंगे थुआ बहुत हो रहा है आग भी सिलो चुकी है इसको हम थोड़ा अव्याग लगाते हैं हरी मिर्चें एड़ कर रहे हैं बारी कटी हुई नमक नमक शामिल हो रहा है और लाल मिर्चें थोड़ी हल्दी आपको डालनी है ताय कलर थोड़ा अच्छा आज है और यह हमारी बिंडी रेड़ी हो चुकी देख सकते हैं अब बहुत ही अच्छी बनी अब हम इसको प्रेड में निका जाएं देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है और यह हमारी बिंडी रेड़ी हो चुकी है प्लेट में निकाल दी इसको और आप माद भाई अब इसको चखेंगे कि कैसी बनी है चेक करते हैं बहुत अच्छी बनाई है अपने थैंक यू भाई बिल्कुल ना मिसाला तेज है ना हलका है बिल्कुल सब चीज दर्मियानी और उस पर बनी लकडी बहुत जी अच्छा जाइकार है थैंक यू आप नाजरीन और व्यूवर्स से भी देखनी दर्खास्त है यह वीडियो ज अगर चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीगा जब तक कि अलाफिज अलाफिज